आप सभी की इच्छाओं को नमन। आज बड़ा ही सुंदर प्रश्न आया है कनाडा से कि मैं अपनी माँ और पत्नी के साथ रहता हूँ, लेकिन मेरी माँ मेरी पत्नी को पुरानी परंपराओं के बारे में ज़्यादा परेशान करती है और मेरी पत्नी मेरे को लड़ाई करती रहती है इस बात को लेकर के। मेरी माँ अपनी परंपराओं को छोड़ने को तैयार नहीं है। ये प्रश्न स्वाभाविक सा है, बहुत लोगों के साथ है और घरों के अंदर सास बहू की अगर कहीं मैं लड़ाई की बात करूं तो वो परंपराओं को लेके ही है। परंपराओं का मैंने कल बताया था कि किस तरीके से हम परंपराओं को ढो रहे हैं। आपको उस परंपरा के लिए मैं एक वाकया बताता हूँ। किसी गांव में बहुत सारे पेड़ थे और फल लगते थे। फल कम थे, लोग ज़्यादा थे, तो किसी को ज़्यादा फल मिल जाते थे, किसी को कम। कोई परेशान रहता था कि मुझे फल ही नहीं मिलता। तो फिर किसी बुज़ुर्ग ने एक परंपरा बनाई वहाँ पर कि हर व्यक्ति एक दिन में एक फल खाएगा, चाहे किसी के पास कितने ही फल हों, कितने ही पेड़ हों, और जो फल बचेंगे उनको दोबारा से बो देगा ताकि और पेड़ हों और फल बने। तो ये परंपरा उस बुज़ुर्ग ने गांव की सारी पंचायत बुला करके उसमें घोषणा कर दी कि इस तरीके से अब हम आगे फलों का डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे। अब एक पीढ़ी चली गई, दूसरी पीढ़ी आई, तीसरी पीढ़ी आई। जब तीसरी पीढ़ी आई तो गांव के अंदर फलों के बगीचे के बगीचे लग गए, फल ही फल हो गए। लेकिन आज भी वही परंपरा थी कि एक दिन में व्यक्ति एक फल खाता था। आज फलों की तादाद बहुत ज़्यादा हो गई। तीसरी पीढ़ी पे आके बहुत सारे पेड़ उग गए, उनमें फल बहुत लगने लगे। लेकिन आज भी वो सभी जो तीसरी पीढ़ी थी वो एक ही फल खाती थी और बाकी इतने सारे फल निकलते थे तो वो बच जाते थे। अब शहर नज़दीक था तो शहर से कुछ लोग आए कि उस गांव में इतने फल होते हैं, हम वहाँ से ले आते हैं पैसों से। लेकिन उन जो गांववासी थे उन्होंने कहा कि नहीं, हम किसी को फल नहीं देंगे और एक फल हम रोज़ खाएंगे। अब आप लगाइए कि इतने सारे फल पैदा हो गए और उसमें से केवल एक फल एक आदमी एक घर में खा रहा है। तो अब फलों की तादाद गांव के अंदर बहुत ज़्यादा हो गई और वो जगह जगह कहीं सड़ रहे हैं, कहीं कुछ हो रहा है, फल ही फल गांव के अंदर हो गए। तो फिर एक व्यक्ति वहाँ पर एक समझदार पैदा हुआ।
समझदार व्यक्ति ने सबका विरोध करके अपने फलों को, जो पहले तो परिवार खूब खाता था, एक फल की जगह सैकड़ों फल खाने शुरू कर दिए और जो फल बचने लगे उनको बाज़ार में जा कर के बेचने लगे। धीरे धीरे करके लोगों ने उसका विरोध किया, उसके फलों को बेचने के लिए रोकने लगे। बहुत ज़्यादा परेशानियाँ उस व्यक्ति को झेलनी पड़ी, लेकिन फाइनली ये हुआ कि वो व्यक्ति निरंतर फल बेचता रहा और अब धीरे धीरे करके सभी लोग जब उसकी हालात सुधरते गए, उसने अच्छा मकान बना लिया, अच्छी गाड़ी ले ली, अच्छा रहन सहन करने लगा, तो दूसरे लोग भी प्रभावित हो गए और वो भी ज़माने के साथ चलने लगे। ऐसी ही हमारी परंपराएं हैं, ऐसे ही हमारे युगों युगों से इस धरती पर एक व्यक्ति जो कह गया, एक परंपरा बना गया उस समय की परिस्थिति के हिसाब से, लेकिन बाद में नए लोग हुए जो, जो जिनको क्रांतिकारी कहते हैं। हर देश में क्रांति आई, चाहे धर्म को लेकर हो, चाहे कमाई के साधनों को लेकर हो, चाहे पढ़ाई के साधनों को लेकर हो, चाहे सामाजिक स्तर को लेकर हो, चाहे विवाह प्रथा को लेकर के हो, हर तरीके से क्रांतियाँ हुई और बदलाव हुए। लोगों ने पुरानी परंपराओं को छोड़ा। जैसे हम अपने देश की बात करें, पहले सती प्रथा होती थी, बाल विवाह होता था और अनेकों ऐसी अंधविश्वास की चीज़ें थी, बातें थी, लोग जिनको ढोते थे। लेकिन आज भी हमारा देश उन अंधविश्वासों से, उन परंपराओं से मुक्त नहीं हो सका है और तभी हम तरक्की की पराकाष्ठा जो होनी चाहिए हमारे देश के अंदर, वो नहीं है। तरक्की रुकी हुई है इन अंधविश्वास और परंपराओं से। आज भी लोग बिल्ली अगर रास्ता काट देती है तो रुक जाते हैं, कोई छींक मार देता है तो रुक जाते हैं, रात को झाड़ू ना लगाना, ये कौन सी परंपरा हो गई? उस ज़माने में इसलिए रात को झाड़ू नहीं लगाते थे ताकि घर का कोई कीमती सामान झाड़ू के रास्ते, क्योंकि अंधेरा होता था और झाड़ू के रास्ते बाहर ना चला जाए। लेकिन आज तो लाइट है, आज तो दिन और रात का अंतर ही ख़त्म हो गया जब से बिजली आई है। तो आज आप कभी भी झाड़ू लगा सकते हैं, बिल्ली कभी भी रास्ता काट सकती है। पहले क्या था, पहले आदमी पैदल चलता था, थोड़ा उस बहाने सुस्ता लेता था। लेकिन आज तो कारें हैं, गाड़ियां हैं, इंजन चल रहे हैं, तो आज बिल्ली का रास्ता काटा जाना कोई अपशगुन नहीं है, रात को झाड़ू लगाना कोई अपशगुन नहीं है, छींक मारना कोई अपशगुन नहीं है। आज देख रहे हैं आप कि कोरोना में जो छींक मार देता है उससे घबराने लगे हैं लोग। तो ये तो ठीक है कि कीटाणु निकलते हैं और वो दूसरे की तरफ जाते हैं। तो ऐसी जो ख़राब परंपराएं हैं उनको अगर आप नहीं छोड़ोगे तो आप देखेंगे आप ज़माने से बहुत पीछे रह जाएंगे। तो इसलिए आप अपनी माताजी को समझाएं, बताएं, परंपराओं के तरीके बताएं कि आज जो परंपरा है, आज की जो परंपरा है, पहले लोग खेत खरीदते थे, ज़मीनें खरीदते थे क्योंकि खेती पर डिपेंड थे। आज लोग खेतों को बेच करके, ज़मीनों को बेच करके उन पर बिल्डिंगें बना रहे हैं, दूसरे कामों में ले रहे हैं और उस पैसे से कोई स्टॉक मार्केट में कर रहा है, कोई दूसरे व्यापार कर रहा है, क्योंकि आज व्यापार ही ग्रोथ कर रहा है, खेती ग्रोथ नहीं कर रही। तो इसलिए हर देश के अंदर अगर हम देखें उन चीज़ों को तो लोगों ने परंपराएं छोड़ी हैं और समय-समय पर ऐसे लोग हुए हैं, चाहे बुद्ध को, को, को ले लें, चाहे कबीर जी को ले लें, अगर हम अपने देश की बात करें, और विदेशों में चाहे अफलातून को ले लें, सुकरात को ले लें, हैं, सभी ने सभी ने तरीके बदले हैं, इलाज के तरीके बदले हैं, रहन सहन के तरीके बदले हैं, खान पान के तरीके बदले हैं, और अपने जातिगत जो बैरियर थे उनको भी तोड़ा है लोगों ने, धार्मिक बैरियर को भी तोड़ा है। और जिन लोगों ने इन परंपराओं से ऊपर उठ करके काम किया है उन्होंने समाज के लिए भी काम किया है और मानव उत्थान के लिए भी काम किया है। तो इसलिए श्रीमान जी, आप अपनी माता जी को हमारा वीडियो भी दिखा सकते हैं और ख़ुद भी उनको समझा सकते हैं, और उन परंपराओं को छोड़ना पड़ेगा। अगर नहीं छोड़ोगे तो आपके घर में कलेश होंगे, क्योंकि नई जनरेशन जो आ रही है वो एक्सेप्ट नहीं करेगी आपकी परंपराओं को, क्योंकि उन्होंने वो समय नहीं देखा जिस समय वो परंपराएं बनी थी। अगर आपसे ही कोई पूछे कि ये परंपरा आप क्यों कर रहे हैं, तो आपके पास भी इसका सटीक जवाब नहीं होगा। आपको भी नहीं पता कि ये क्यों आप ऐसा करते हैं, क्यों आप उन परंपराओं को ढो रहे हैं। उनको पुराने कपड़े आप उतार देते हैं, नए कपड़े पहनते हैं।
क्या वही कपड़े आप पहन रहे हैं जो आपके दादा परदादा आपके बुज़ुर्ग पहनते थे? नहीं ना। जब आप कपड़े वो नहीं पहन रहे अपने बुज़ुर्गों के, तो परंपराएं उनकी आपको छोड़ देनी चाहिए और आज के ज़माने के हिसाब से, आज के समय के हिसाब से नई परंपराएं गठित करनी चाहिए और उन परंपराओं पर आपको आगे बढ़ना चाहिए। मैं समझता हूँ कि परंपरा के नाम पर आप समझ गए होंगे, क्योंकि आप सभी बहुत ज़्यादा बुद्धिजीवी हैं और मेरा छोटा सा इशारा होता है और आप समझ जाते हैं। इसी बात को लेकर के आज हम यहाँ पर विराम देते हैं और आप अपनी परंपराओं को छोड़ें, पुरानी जो आपको नुकसान देती हैं, और नई परंपराओं को, ज़माने के हिसाब की परंपराओं को आप अपने जीवन में उतारें। इसी के साथ मैं आज आपसे विदा लेता हूँ। बहुत जल्द हम फिर मिलेंगे एक नई समस्या के साथ और नई उसके तरीकों के साथ। आप सभी के अंदर बैठी इच्छा को मैं पुनः नमन करता हूँ। जय हो। अगर आप ichhapurti समाधान आश्रम से जुड़ना चाहते हैं, ichhapurti समाधान आश्रम पर आप अपनी इच्छाओं के पूर्ण करने के तरीके जानना चाहते हैं, तो आप हमें संपर्क कर सकते हैं। यूट्यूब पर ichhapurti समाधान आश्रम, इंस्टाग्राम पर ichhapurti समाधान आश्रम, ट्विटर पर ichhapurti समाधान आश्रम और जितने भी सोशल नेटवर्क हैं वहाँ पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हमारी नई नई जो खोज हैं, नए जो तरीके हैं, उनको आप सीख सकते हैं वहाँ से। तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा, हमारा फ़ोन नंबर है, हमारा व्हाट्सएप नंबर है seven four two eight six zero two six two one. हमें आप हमें यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। आपकी हर इच्छा का स्वागत है, हर इच्छा को नमन है और हर इच्छा को पूर्ण करने के तरीके आपको, आसान तरीके आपको बताए जाएंगे। जय हो।